मैं उनको बधाई देता हूँ कि आज सडक पर निकल करके जो भारतिय जंता पार्टी हम लोगों को रोखना चाहती थी घरी में कैद कर रखना चाहती थी लेकिन कायकरता सडकों पर दिखाई दिये और आतिवार के दिन होने की वज़े से नवरात का आतिवार है हर घर में आतिवार मनायाता है इस संगर्ज को इसी तरह हम लोग जारी रखेंगे और आज घर के सामने ही हम लोगों ने जैप्रिकास जहनती लोगनाइक भारत रत्न समाजवादी नेता गांदी जी के साथ और भारत की आज़ादी में भूमिका निवाने वाले जैप्रिकास जी की जहनती हम लोगों ने वहीं पर मना ली जो समाजवादियों ने म्यूजियम मनाया था जहां पर जैप्रिकास नाराइन जी की प्रतिमा है हर वर्स हम लोग वहां पर प्रतिमा पर माले पर करने जाते थे समाजवादी सरकार थी उससे में उद्गाटन हुआ था नेता जी के साथ साथ बहुत सारे समाजवादी नेता उस दिन आये थे और सोशलिस म्यूजियम का उद्गाटन हुआ था J.P.N.I.C. का उद्गाटन बाद में हुआ है जे बिनाइसी वो इस बिल्डिंग है जो वर्ल्ड क्रिलास स्ट्रक्शर बना हुआ है जिसके अंदर आज के समय पे जो मौडरन चीजें हैं जिस तरीके से इंडिया हैबिटेस सेंटर बना हुआ है दिल्ली में बड़े-बड़े कल्क्शर प्रोग्राम या कॉन्फरेंसेज होती है और समय समय पर वहाँ पर कारक्राम होते हैं उससे भी बहतर लखनों में नेताजी ने शिलानस किया था और पिछली समाजवारी सरकार में उसको पूरा किया गया था ये जेपिनाईसी वो बिल्डिंग है जो सबसे उची बिल्डिंग है सबसे उची बिल्डिंग होने के साथ साथ इसके अंदर देश का सबसे बड़ा कॉन्फरेंस हॉल है और जो इसका स्ट्रक्शर है जो कैंटिलीवर है शायद बिना पिलर के इतना बड़ा कॉन्फरेंस हॉल कहीं देश में नहीं होगा जो जेपिनैसी के अंदर है